नमस्ते दोस्तों, अगर आप लोग भी कुछ इस टाइप की वीडियो को वीटा ऐप का यूज करके कुछ इस टाइप में एडिट करना चाहते हैं बहुत ही आसान तरीके से, तो इस वाले वीडियो को बस आप लोगों को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना होगा। 110% मैं लिख के देता हूं कि आप लोग ऐसा एडिटिंग चुटकियों में कर लेंगे, जिसके अंदर आपका भाई क्या बताएगा कि कैसे आप अपने वीडियो में स्काई को चेंज करेंगे सिंगल क्लिक का यूज करके, ब्लर इफेक्ट आप अपने वीडियो के अंदर कैसे ऐड करेंगे, शेकी इफेक्ट कैसे ऐड करेंगे, स्लो मोशन कैसे ऐड करेंगे, एवरीथिंग एडिटिंग आपका भाई सिखाने वाला इसी वीडियो के अंदर। तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
सो व्हाट्सअप गाइज, उस टाइप की वीडियो को एडिट करने के लिए सबसे पहले आप लोग को यहाँ से वीटा ऐप को ओपन कर लेना होगा। अगर आपके पास ये वाला ऐप नहीं है तो आप प्ले स्टोर से और मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से इजीली इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। और जैसे ही ये डाउनलोड करके ओपन कीजिएगा तो आप लोग के सामने कुछ इस टाइप की इंटरफेस देखने को मिलेगा और सारी चीज़ें आपका भाई बहुत ही सिंपल तरीके से बताने वाला है। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देख लीजिएगा। मैं हंड्रेड एंड टेन परसेंट लिख के देता हूं कि उस टाइप की वीडियो को आप लोग चुटकियों में एडिट कर लेंगे। तो सबसे पहले आप लोग को क्या करना होगा, ऊपर साइड में कोने में ना इसकी सेटिंग के आइकन पे एक बारी ऐसे टैप करना होगा। टैप कर लेने के बाद सबसे ऊपर बीटा वाटर मार्क का एक ऑप्शन होगा, आप लोग का ऐसे इनेबल होगा तो सिंपल से आप लोग ऐसे इसे डिसेबल्ड कर दीजिएगा। कर लेने के बाद यहाँ पे कट वाले आइकन पे टैप करके ऐसे पीछे आ जाइएगा। जाने के बाद सबसे पहले आप लोग को न्यू प्रोजेक्ट के आइकन पे एक बारी ऐसे क्लिक करना होगा। कर लेने के बाद आपकी गैलरी की सारी वीडियोज आप लोग के सामने शो हो जाएगा। तो जिस भी वीडियो को गाइस आप लोग को एडिट करना है उस वीडियो को आप अपने गैलरी से सिलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि मैं इस वाले वीडियो को यहाँ से सिलेक्ट करके और नीचे साइड में यहाँ पे देख सकते तीर के आइकन पे मैं टैप कर दूंगा। टैप कर लेने के बाद हम लोग की वीडियो यहाँ पे देख सकते हैं वीटा ऐप के टाइमलाइन पे आ जाएगी और इसी वीडियो को हम लोग एडिट करेंगे और सारी चीजें आपका भाई बहुत ही सिंपल तरीके से बताने वाला है कि कैसे आप अपने वीडियो के अंदर ब्लर इफेक्ट कैसे कैसे ऐड करेंगे, स्लो मोशन कैसे करेंगे आईफोन के जैसा, वीडियो के अंदर स्काई को कैसे चेंज करेंगे, कलर ग्रेडिंग कैसे करेंगे, म्यूजिक को कैसे ऐड करेंगे, एवरीथिंग जानकारी आपका भाई बहुत ही सिंपल तरीके से बताने वाला है। तो इस वीडियो को कंप्लीट आप लोग देखिएगा। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, वीडियो के लेयर पे ऐसे टैप करेंगे। टैप कर लेने के बाद सबसे नीचे आप लोग के सामने एक वॉल्यूम का आइकन देखने को मिलेगा। तो सिंपल से इसकी वॉल्यूम के आइकन पे टैप करके इसकी वॉल्यूम को जीरो परसेंट करके और राइट के आइकन पे टैप कर देंगे। टैप कर लेने के बाद सबसे पहले स्टेप के अंदर हम लोग क्या करेंगे, अपने वीडियो की कटिंग करेंगे। तो वीडियो की कटिंग करने के लिए वीडियो को चलाएंगे और यहाँ तक तो हम लोग का वीडियो खराब है। जहां से हम लोगों ने चलना स्टार्ट किया वहां पे हम अपने वीडियो को रोकेंगे।
और रोक लेने के बाद वीडियो के लेयर पे ऐसे टैप करेंगे। टैप कर लेने के बाद नीचे साइड में देख सकते हैं तीन ऑप्शन मिलेगा। पहला स्प्लिट का एक ऑप्शन मिलेगा, फ्रॉम now का मिलेगा, यूटिलिटी का एक मिलेगा। तो सबसे पहले स्प्लिट पे आप लोग टैप कीजिएगा। टैप करते ही आपका वीडियो दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। तो जो भी इसमें से आपका फालतू पार्ट है उसे सेलेक्ट करके नीचे साइड में डिलीट के आइकन पे टैप करके डिलीट कर दीजिएगा। अब डायरेक्ट हम लोग का वीडियो यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा, ये देख सकते हैं। तो ऐसे हम लोग एंड वाले पार्ट को भी कटिंग करेंगे जहां पे हमें लोगों का एंड वाला पार्ट खराब होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा एंड वाला पार्ट मेरा यहाँ पे खराब है, तो यहाँ से मैं काट के हटाऊंगा। तो यहाँ पे मैं वीडियो को अपने ऐसे रखूंगा, वीडियो के लेयर पे टैप करूंगा, नीचे स्प्लिट के आइकन पे टैप कर दूंगा और ये जो लास्ट वाला फालतू पार्ट है इसे भी सिलेक्ट करके डिलीट के आइकन पे टैप कर देंगे। अब हम लोग का वीडियो यहाँ पे देख सकते हैं केवल फ्रेश बता बचा है और इसी वीडियो को हम लोग एडिट करेंगे। बहुत ही आसान तरीका आपका भाई बताएगा। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, वीडियो की लेयर पे ऐसे टैप कर देंगे। टैप कर लेने के बाद नीचे साइड में ऐसे स्क्रॉल करेंगे और आप लोग के सामने एक फिल्टर का आइकन देखने को मिलेगा। तो फिल्टर के आइकन पे टैप करेंगे। टैप कर लेने के बाद यहाँ पे आप लोग के सामने बहुत सारे फिल्टर्स देखने को मिलेगा। तो जो भी फिल्टर आप लोग को अच्छा लगे यहाँ से इसे आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे इसकी ओपेसिटी को आप लोग कम ज्यादा भी कर सकते हैं। फिलहाल मैं ये वाले फिल्टर को अप्लाई करता हूँ, लिम ब्लू करके ये वाला जो है, मैं इसकी ओपेसिटी को थोड़ा सा यहाँ पे बढ़ा लेता हूँ, इतना अट्ठाईस परसेंट में कर लेता हूं। Then इतना सारा काम कर लेने के बाद सिंपल से आप लोग यहाँ पे राइट वाले आइकन पे टैप कर दीजिएगा। टैप कर लेने के बाद फिल्टर के बगल में एडजस्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, तो इस पे आप लोग टैप कर दीजिएगा और वीडियो को अच्छे तरीके से आप लोग देखिएगा। मैं हंड्रेड एंड टेन परसेंट लिख के देता हूँ कि वीडियो के एंड में ना आप भी कुछ उसी टाइप की कमाल की वीडियो को एडिट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम लोग को कुछ भी नहीं करना होगा। साइड में ऐसे आके यहाँ पे वार्म्थ का एक ऑप्शन मिलेगा, तो इस पे टैप करके और इसकी ओपेसिटी को जो होता है ना इसको हम लोग कम करके माइनस साइड में यहाँ पे चौदह परसेंट कर देंगे। थोड़ा सा आगे और आएंगे, इसकी विग्नेट वाले में जाके विग्नेट की वैल्यू थोड़ा सा प्लस साइड में दस परसेंट करेंगे और ऐसे पीछे आके शार्पन पे आके इसकी शार्पन की वैल्यू प्लस साइड में इसे भी दस परसेंट कर लेंगे। Then इसके बगल में एक सिचुएशन का ऑप्शन मिलेगा, तो सिचुएशन पे आके इसकी सिचुएशन की वैल्यू प्लस साइड में इसे भी दस परसेंट कर देंगे। और थोड़ा सा मैं क्या करता हूँ गाइस ना, यहाँ पे क्या गया, शार्पन पे जाके इसकी शार्पन की वैल्यू कम कर लेता हूँ क्योंकि मुझे ज़्यादा लग रहा है, तो मैं यहाँ पे तीन परसेंट रख लेता हूँ। रख लेने के बाद सिंपल से आप लोग को शैडो पे जाके शैडो की वैल्यू इंक्रीज करके चौदह परसेंट प्लस साइड में करके और सिंपल से आप लोग यहाँ पे राइट वाले आइकन पे टैप कर दीजिएगा। टैप कर लेने के बाद हम लोग का वीडियो अब कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। तो वीडियो के अंदर आईफोन जैसा slow and fast motion add करने के लिए आज की इस वीडियो के अंदर आपको भाई बहुत ही आसान तरीका बताएगा। तो उसके लिए सिंपल से वीडियो की लेयर पे आप लोग ऐसे टैप कीजिएगा। टैप कर लेने के बाद नीचे साइड में बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलेगा। तो यहीं पे आप लोग को देखने को मिल जाएगा एक स्पीड का ऑप्शन। तो स्पीड वाले में आप लोग ऐसे जाइएगा और यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस मिलेगा, पहला तो स्टैंडर्ड का एक मिल जाएगा, दूसरा एक कर्व का मिल जाएगा। तो दोनों तरीका आपका भाई बताएगा, तो वीडियो को अच्छे तरीके से आप लोग देखिएगा। सबसे पहले स्टैंडर्ड पे जाइएगा। स्टैंडर्ड का मतलब गाइस ये होता है कि अगर आप इसकी स्पीड को कम कर देते हैं इस वीडियो की, तो पूरा वीडियो आपका यहाँ पे स्लो मोशन में ही रहेगा, कहीं पर भी आपका वीडियो फास्ट मोशन में कन्वर्ट नहीं होगा। लेकिन अगर आप इसकी स्पीड को बढ़ा देते हैं तो पूरा वीडियो मतलब आपका फास्ट मोशन में हो जाएगा, कहीं पर भी आपका वीडियो स्लो मोशन में नहीं रहेगा। लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर ना आपको भाई ये बताएगा कि थोड़ी सी आपका वीडियो कहीं पे स्लो मोशन रहेगा, थोड़ा सा फास्ट मोशन रहेगा। तो वो वाला एडिटिंग करने के लिए आप लोग को यहाँ पे कट वाले आइकन पे टैप करके कर्व के आइकन पे आना होगा। आप लोग के सामने कुछ इस टाइप के इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अगर आप जस्ट वन क्लिक में स्लो एंड फास्ट मोशन की एडिटिंग करना चाहते हैं प्रीसेट का यूज करके, तो नीचे यहाँ पे बहुत सारे प्रीसेट्स भी आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले मैं एक एक को आप लोग को करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले मैं हीरो वाले पे अगर जाऊंगा तो देख सकते हैं कुछ इस टाइप से आएगा। यहाँ पर मोन्टैक्स पे जाऊंगा तो कुछ इस टाइप से आपकी एडिटिंग हो जाएगी। तो ऐसे करके ना आप स्लो एंड फास्ट मोशन की भी एडिटिंग बहुत ही सिंपल तरीके से कर सकते हैं। फिलहाल आप लोग को यहाँ पे नन कर देना होगा। नन कर लेने के बाद यहाँ पे कट क्लिक कर देना होगा। और सिंपल से सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे ना, editing slow and fast motion करने से पहले सिंपल से हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, नीचे साइड में इफेक्ट के आइकन पे टैप कर देंगे और यहाँ पे आपको दो इफेक्ट मिलेगा। तो ये अगेन आप लोग इफेक्ट पे टैप कीजिएगा। स्काई को चेंज करना अभी हम लोग को, तो सबसे पहले यहाँ पे साइड में हम लोग ऐसे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल कर लेने के बाद आप लोग को क्या करना होगा, नेचर पे आना होगा, क्योंकि अगर हम लोग स्काई लगा देंगे पहले फिर स्लो मोशन ऐड करेंगे तो हम लोग की वीडियो काफी बवाल दिखेगी। इसलिए मैं सबसे पहले यहाँ पे स्काई को ऐड कर देता हूँ। देन नेचर पे आप लोग के सामने बहुत सारे स्काई मिलेंगे। यहाँ से जस्ट वन क्लिक में आप देख सकते हैं ना, यहाँ पे स्काई को ऐड कर सकते हैं, जो भी आप लोग को अच्छा लगे। फिलहाल मैं ये ब्लू वाला मुझे काफी अच्छा लग रहा है और इस पे टैप करके ये वाला सेटिंग आप लोग जरूरी कर लीजिएगा, क्योंकि इसके बिना आपका स्काई अधूरा रह जाएगा। तो सेम टू सेम यही आप लोग सेटिंग कर लीजिएगा। यहाँ पे राइट क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पे इस वाले लेयर को पकड़ के ऐसे पूरा वीडियो के बराबर कर दीजिएगा। कर लेने के बाद अब यहाँ से हम लोग स्लो मोशन करेंगे। सबसे पहले हम लोग वीडियो को चलाएंगे। यहाँ से हम लोग स्लो मोशन को ऐड करेंगे तो यहाँ पे वीडियो को रोकेंगे, स्प्लिट के आइकन पे टैप कर देंगे, थोड़ा सा आगे आएंगे, अगेन हम लोग स्प्लिट कर देंगे और ऐसे आगे आएंगे, अगेन स्प्लिट कर देंगे, थोड़ा सा ऐसे छोड़ के अगेन स्प्लिट कर देंगे और ऐसे आप अपने वीडियो को कई पार्ट में स्प्लिट कर लीजिएगा। देन मैं भी फटाफट से स्प्लिट कर लेता हूं और ऐसे दोनों फिंगर से पकड़ के ऐसे जूम कर लीजिएगा और छोटी से जो क्लिप है इसे सिलेक्ट करके और नीचे स्पीड के आइकन पे टैप करके स्टैंडर्ड पे टैप करके इसकी जो स्पीड होता है इसे कम कर दीजिएगा। और सबसे बढ़िया काम आप लोग को स्पीड यहाँ पे स्मूथ पे टैप करना होगा, तभी आपका video slow and fast motion में स्मूथ तरीके से होगा। तो टैप कर लेने के बाद राइट के आइकन पे टैप कर दीजिएगा। थोड़ा सा आप लोग को यहाँ पे वेट करना होगा, वेट कर लीजिएगा, आपका वीडियो अल्ट्रा स्लो मोशन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं आप लोग को डेमो भी दिखा देता हूँ, कुछ इस टाइप से हम लोग को देख सकते हैं स्लो मोशन हो जाएगा, काफी औसम सा।
और ये छोटा छोटा जो भी क्लिप हम लोग का, इसे हम लोग सेम वही प्रोसेस से मतलब स्लोमो में कन्वर्ट करेंगे। स्पीड पे जाएंगे, स्टैंडर्ड पे जाएंगे, ड्यूरेशन को पूरा कम करके स्मूथ पे टैप करके राइट क्लिक कर देंगे। अगर हम लोग का ऐसे कुछ इस टाइप से प्रोसेसिंग लेगा और आपका वीडियो स्लो मोशन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ऐसे आप लोग करके अपने वीडियो में स्लो मोशन ऐड कर सकते हैं काफी सिंपल तरीके से। तो कुछ टाइप इस टाइप से हो जाएगी। तो अगर हम लोग इफेक्ट पे जाएंगे और ये वाला लेयर को पकड़ के हम लोग पूरे वीडियो के बराबर कर देंगे। तो ऐसे आप लोग कर लीजिएगा फटाफट से, मैं आप लोग को केवल तरीका बता रहा हूँ। और कर लेने के बाद यहाँ से आप लोग को बैक आना होगा और वीडियो के अंदर से की इफेक्ट को ऐड करने के लिए वीडियो के लेयर पे टैप कीजिएगा। टैप कर लेने के बाद नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, एनिमेशन पे आइएगा और यहाँ पे देख सकते हैं जो भी एनिमेशन आपको ऐड करना है यहाँ से इजीली आप लोग कर सकते हैं। बहुत सारे एनिमेशन आपको मिल जाएंगे। फिलहाल मैं ये वाला देख सकते हैं काफी औसम लग रही है, कटआउट वाला भी। तो जो भी आप लोग को यहाँ पे अच्छा लगे अप्लाई कर लीजिएगा। मुझे ये वाला अच्छा लग रहा है, ये वाली, ये वाली, तो ये मैं करके राइट क्लिक कर दूंगा। Then कुछ इस टाइप से आपकी वीडियो यहाँ पे चलते हुए आएगी। देख सकते हैं काफी औसम लग रहा है। तो ऐसे आप अपने वीडियो के अंदर मतलब एनिमेशन को भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपको अपने वीडियो के अंदर म्यूजिक को ऐड करना है तो ऐड म्यूजिक के आइकन पे टैप कीजिएगा और टैप कर लेने के बाद यहाँ पे सिंपल से कुछ इस टाइप के इंटरफेस मिलेगा। तो म्यूजिक पे आप लोग टैप कीजिएगा और यहाँ से आप अपने देख सकते हैं, अगर आपको वीडियो से लेना है ना तो एक्सट्रैक्ट वाले पे आइएगा और यहाँ से एक्सट्रैक्ट फॉर वीडियो के आइकन पे टैप करके यहाँ से जिस भी वीडियो से म्यूजिक को लेना है इजीली ले लीजिएगा और लेने के बाद सिंपल तरीके से आप अपने वीडियो में अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से बैक हो जाता हूँ। बैक हो जाने के बाद वीडियो के अंदर ब्लर इफेक्ट ऐड करने के लिए सिंपल से आप लोग को इफेक्ट वाले आइकन पे टैप करना होगा, अगेन इफेक्ट पे टैप करना होगा। सबसे पहले मैं हॉट्स वाले में आना होगा, यहाँ पे हालो ब्लर को सिलेक्ट करके और राइट क्लिक कर दीजिएगा। कर लेने के बाद जहां तक आपको ब्लर इफेक्ट चाहिए वहां तक लेयर को कर लीजिएगा। Then कुछ इस टाइप से हम लोग की पूरी एडिटिंग हो जाएगी जो देखने में काफी औसम एंड फारसी दिख रही है। तो ऐसा एडिटिंग आप भी बहुत ही सिंपल तरीके से कर सकते हैं यही स्टेप का यूज करके। तो आपका भाई सारी चीजें बता दिया है। तो वीडियो को सेव करने के लिए एक्सपोर्ट के आइकन पे टैप करके अपने वीडियो को गैलरी के अंदर सेव कर लीजिएगा। तो तब तक के लिए tata bye bye, thanks for watching guys.